सुप्रभात छात्राओं पिछले वीडियो में हम कवि देव द्वारा रचित कविताओं का अध्ययन कर रहे थे तो उसी को आगे बढ़ाते हुए जो आपके पाठ्यक्रम में कवित्व शेष रहे हैं, उनका हम आज अध्ययन करेंगे। राधिका कान्ह को ध्यान करे, तब कान्ह राधिका के गुण गावे, त्यों असुआ बरसे बरसाने को पाती लिखी लिखी राधे को ध्यावे, राधे हुए जाए घरीक में, देव सुप्रेम की पाती ले छाती लगावे, आपने आपु ही में उर्जी सुरझे बेरुझे समुझे समझावे। यहाँ पर राधा की जो कृष्णमयता की अवस्था है, कैसे राधा कृष्ण के प्रेम में स्वयं कृष्ण हो जाती है, उसकी उस कृष्णमयता की अवस्था को कवि देव यहाँ पर वर्णित करते हैं। राधा कृष्ण से इतना प्रेम करती है, एकनिष्ठ और अनन्य प्रेम है कृष्ण के प्रति, पूर्ण समर्पण भाव है कृष्ण के प्रति। ऐसे में राधा जब कृष्ण का ध्यान करती है तब कान्ह राधिका के गुण गावे, तो स्वयं ही कान्ह बन जाती है, कृष्ण बन जाती है और राधा का गुणगान करने लगती है। तो कृष्ण बनकर राधिका के गुणों का बखान करने लगती है। त्यों असुआ बरसे बरसाने को पाती लिखी लिखी राधे को ध्यावे। और ऐसे में जब वह कान्हा बनकर राधिका का गुणगान करती है, कान्हा का ध्यान करती है, तो असुआ बरसे बरसाने को, तो बरसाने की राधा थी, तो बरसाने को त्यों असुआ बरसे, तो जैसे ही वह कान्हा बनकर राधिका का गुणगान करने लगती है तो उसके नेत्रों से आंसू झरने लगते हैं और वह पाती लिखी लिखी कहाँ बरसाने को पाती भेजती है, कृष्ण की ओर से पत्र लिखकर बरसाने को भेजती है और राधे को ध्यावे, राधा का ध्यान करती है। राधे है जाए घरीक में देवसु, तो पहले तो कृष्ण बनती है, कृष्ण बनकर राधा का बखान करती है, गुणगान करती है और उसके नेत्रों से अश्रु प्रवाहित होने लगते हैं। फिर कृष्ण बनकर राधा को प्रेम की पाती लिखती है और बरसाने को भेजती है। राधा का ध्यान करते हुए, कृष्ण बनकर राधा का ध्यान करते हुए पत्र लिखकर बरसाने को भेजती है। राधे हुए जाए घड़ीक में और घड़ी भर में पुनः राधा बन जाती है। देवसु प्रेम की पाती ले छाती लगावे। कवि देव कहते हैं कि अपने देव कृष्ण की भेजी हुई उस पाती को लेकर अपनी छाती से लगा लेती है। और इस प्रकार से अब आपने आप ही में उर्झे, सुरझे, विरुझे, समुझे, समझावे। इस प्रकार कृष्णमयता की इस अवस्था में राधा आपने आप ही में, स्वयं अपने आप में ही, आपने स्वयं आप ही में, अपने में ही, अपने से उलझती है, कभी सुलझती है, कभी फिर उसमें उलझ जाती है, कभी खुद को समझने का प्रयास करती है और कभी खुद ही खुद को समझाती है। तो कृष्ण के वियोग में राधा की कृष्ण के प्रति एकनिष्ठ अनन्य प्रेम की अवस्था, जिसमें राधा कृष्णमयता की अवस्था में पहुँच गई है, उस अवस्था का वर्णन करते हुए राधा की जो वियोग जनित व्यथा है, उसे देव बड़ी ही मार्मिक वाणी में, मार्मिक तरीके से, बड़ी भाव प्रवणता के साथ अभिव्यक्त करते हुए कहते हैं कि राधा कृष्ण का जब ध्यान करती है तो स्वयं ही कान्हा बन जाती है और राधा से जैसे बात करते हुए राधा के गुणों का बखान करने लगती है। और जब स्वयं कान्हा बनकर राधा के गुणों का बखान करती है तो राधा के नेत्रों से अश्रु प्रवाहित होने लगते हैं। और कान्हा बन करके राधा का ध्यान करते हुए वह पाती लिखकर बरसाने को भेजती है। कान्हा की ओर से स्वयं ही कान्हा बनकर पत्र लिखकर राधा को बरसाने भेजती है और घड़ी भर में फिर राधा बनकर देव कहते हैं कि अपने उस देव कृष्ण की उस प्रेम की पाती को लेकर अपनी छाती से लगा लेती है। ऐसे में उस वियोगिनी राधा की दशा को अभिव्यक्त करते हुए, उसकी दशा को मार्मिक भावपूर्ण अभिव्यक्ति प्रदान करते हुए कवि देव कहते हैं कि उसकी ऐसी दशा हो रही है कि वह आपने आप ही में उलझे, वह स्वयं अपने में ही, अपने आप ही उलझती है, सुलझती है, फिर उलझती है, फिर स्वयं समझने का प्रयास करती है और खुद ही खुद को समझाती है। ऐसी मार्मिक भावपूर्ण दशा राधा की हो रही है। अगला लेते हैं, माखन सोमन दूध सो जोबन, है दधिसो अधिको और ईठी, जा छवि आगे छपा कर छाछी, समेत सुधा वसुधा सब सीठी, नैनन नेह चुवे, कवि देव बुझावत बैन वियोग अंगीठी, ऐसी रसीली अहीरी अहे, कहो क्यों न लगे मनमोहन मीठी। तो अहिरी जो ग्वालन है, उस ग्वालन का वर्णन करते हैं देव इसमें। कैसी है ग्वालन? एक बार हम इसके अर्थ को समझते हैं, फिर भाव तक जाएँगे। माखन सोमन दूध सुजोबन, इसका मन माखन जैसा स्नेहिल है। माखन में क्या होती है? चिकनाई होती है है ना, कोमलता होती है। तो मन कैसा है? माखन जैसा चिकनाई से भरा हुआ, स्नेह से भरा हुआ है। मन दूध सो यौवन, और उसका यौवन दूध के समान उफन रहा है, यौवन से परिपूर्ण है। मन माखन के समान स्निग्ध है, स्नेह युक्त है, कोमल है, भावपूर्ण है, स्नेह करने वाला है। दधिसों अधिको और ईठी, और हृदय दही से भी अधिक प्रिय है या मीठा है। जा छवि आगे, ये जो ग्वालन है इसकी इस छवि के आगे, कौन सी ग्वालन? जिसका मन माखन जैसा स्नेह युक्त है, दूध जैसा उठान लिए हुए उफान मारने वाला यौवन है, दही से भी अधिक मधुर जिसका हृदय है, इस सौंदर्य के आगे छपाकर छपाकर चंद्रमा, चंद्रमा छाछी क्या है? सारहीन है, तुच्छ है, छाछी है। छपाकर चंद्रमा भी इस छवि के आगे हल्का पड़ जाता है। समेत सुधा, सुधा सहित यानी अमृतमय जो चंद्रमा है वह भी इस छवि के सामने तुच्छ है। वसुधा सब सीठी, और स्वयं वसुधा, सुधा वसुधा सुधा से युक्त जो चंद्रमा है वो तुच्छ है और कैसा है? सारहीन है, सब सीठी फीका है, सारहीन है। यानी चंद्रमा का जो सौंदर्य है, कौन सा? सुधा से युक्त, अमृतमय जो चाँद है, उसका सौंदर्य भी इस ग्वालिन के उस रूप के सम्मुख, इसके सौंदर्य के सम्मुख तुच्छ है। कौन सा अलंकार हो गया? प्रतीप अलंकार। जो उपमान है, उसे उपमेय से हीन बताया गया है। उपमेय के सामने उपमान का तिरस्कार किया गया है तो प्रतीप अलंकार है। मैं अलंकार आपको विस्तार से पहले समझा चुकी हूँ। तो नैनन नेह चुवे कवि देव, इसके इस नायिका के नेत्रों से सदैव स्नेह टपकता है। स्नेह से भरी हुई है इसकी आँखें। सबके प्रति स्नेह का भाव इसके नेत्रों से बरसता है। कवि देव कहते हैं कि इसका जो स्नेह है, नेत्रों, स्नेहमय नेत्र और इसके सुंदर वचन वियोग की अंगीठी। अंगीठी कैसी होती है? उसमें आग होती है जिसमें हम खाना पकाते हैं। तो अंगीठी वियोग की अंगीठी, यानी वियोग के दाह को, वियोग के ताप को बुझाने वाले हैं। ऐसी रसीली, ऐसी रस से भरी हुई यह ग्वालन है। कहो क्यों न लगे मनमोहन मीठी। भला बताओ तो ऐसी यह रसीली जो ग्वालन है, वह मनमोहन को मीठी क्यों नहीं लगेगी? मनमोहन को प्रिय क्यों नहीं लगेगी? तो ये ग्वालन है जिसका मन माखन जैसा स्नेहमय है, माखन के समान स्नेहिल है, स्नेह भरा हुआ है, उपमा अलंकार है, दूध के समान उफनने वाला, उठान से युक्त, उन्माद से युक्त इसका यौवन है। यह भी उपमा अलंकार है। और दही से भी अधिक मीठा इसका हृदय है। इसके इस सौंदर्य के सामने स्वयं चंद्रमा जो कि अमृतमय है, वह भी तुच्छ है, छूछा हो जाता है या तुच्छ बनकर रह जाता है और सारहीन प्रतीत होता है। क्योंकि यह नायिका कैसी है? इसके नेत्रों से सदैव स्नेह बरसता है, स्नेह भरे इसके नेत्र है। देव कवि कहते हैं कि जब यह बोलती है तो इसके वचन समस्त वियोग के ताप को नष्ट कर देते हैं, उसको हर लेते हैं। तो ऐसी रसीली यह जो अहिरी है, भला बताओ तो मनमोहन के मन को यह प्रिय क्यों नहीं लगेगी? मनमोहन को यह रसीली जो ग्वालन है वो बहुत ही प्रिय है, पसंद है।
अगला लेते हैं, को बची है यह बैरी वसंत पे आवत जो बन आगी लगावत, बौरत ही करी डारत बौरी, भरे विष बेरी रसाल कहावत, होत करे जन की किरचे कवि देव चुकोकिल बैन सुनावत, बीर की सौ बलबीर बिना उड़ी जाएँगे प्राण अबीर उड़ावत। तो वसंत ऋतु में वियोगिनी नायिका की अवस्था का वर्णन है। को बची है यह वैरी वसंत पे, यह वैरी वसंत से, इस वैरी वसंत से भला कौन बचेगा, कैसे बचेगा? आवत जो बन आगे लगावत, ये वसंत जो वन में जब आता है, छाता है, तो मानो आग लगा रहा है, क्योंकि वह ऋतु जो संयोगावस्था में सुखदायी प्रतीत होती है, वही वियोगावस्था में दुखद प्रतीत होने लग जाती है। प्रकृति की जो अवस्थाएँ संयोगावस्था में हमें बड़ी प्रिय और सुखद प्रतीत होती हैं, वियोगावस्था में वही दुखद लगती है। तो क्योंकि वियोग की अवस्था है, ऐसे में इस वैरी वसंत से अब कौन बच सकेगा? यह तो आ रहा है तो मानव वन में आग लगाता हुआ आता है। बौरत ही करी डारत बौरी, भरे विश्वेरी रसाल कहावत। आम कहलाता तो रसाल है, रसयुक्त है, लेकिन वह मानो विष की बेरी है, विष की बेरी उस पे लग रही है। कहलाता रसाल है, लेकिन विष की बेरी से, विष की बेरी से भरा हुआ है, क्योंकि बौरत ही, जैसे ही वसंत के आने पर आम में बौर आते हैं, मंजरियाँ आ जाती हैं आम में, बौरत ही जैसे ही आम बौराता है, करी डारत बौरी, बौरी कर डालता है, यानी पागल कर डालता है। क्योंकि वसंत की जो प्रकृति है, नायिका वियोगिनी है, तो वियोगिनी नायिका के लिए वो प्राकृतिक स्थितियाँ दुखदाई बन गई हैं, उसे कष्ट देने वाली बन गई हैं। तो इसलिए उसे ऐसा लगता है कि जैसे आम पर जब बौर आ रहे हैं, वो आम बौराते ही मुझे पागल कर रहा है, मेरे कष्ट को और बढ़ा रहा है। मुझे ऐसा लगता है, कहने को इसे रसाल कहते हैं, लेकिन मानो यह विष की बेड़ियाँ हैं जो मुझे जकड़ रही हैं। होत करेजन की किरचें, कवि देव जो कोकिल बैन सुनावत। और कोकिल जब अपने वचन सुनाता है तो मेरे करेजे की किरचे हो जाती हैं, करेजे की किरचे किरचे टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं।
करेजा जैसे चीर डालती है। तो कोई कोकिल के जो वचन हैं, वे वचन बड़े कष्टकर प्रतीत होते हैं। वसंत में कोकिल भी बोलता है, ठीक है? तो वसंत ऋतु में जब कोकिल बोलता है तो करेजे के जैसे किरचे हो जाती हैं, कलेजे के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं, कलेजा टूक टूक हो जाता है। अब यहाँ कोकिल बैन सुनावत, आप ध्यान रखिएगा, ये आपके लिए एक यदि प्रतियोगी परीक्षाएँ भी आप दें तो सामान्य ज्ञान के लिए भी आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है। कोकिल है ना, कोकिल बैन सुनावत, कोकिल आप कोयल नहीं कहेंगे क्योंकि नर कोकिल है वही बोलता है, जो मादा कोकिल होती है वह नहीं बोलती है, कोयल नहीं बोलती है कभी, कोयल नहीं गाती है, कोकिल है, नर कोकिल है वो गाता है, उसके वचन, ठीक है। तो इसलिए जब जैसे कोकिल कंठी कहा जाता है तो आपको कोकिल के समान मधुर कंठ ही कहना चाहिए, ठीक है, उसे आप कोयल के समान नहीं करिएगा, ये ध्यान रखिएगा। तो इसलिए कोकिल शब्द का ही प्रयोग करना है आपको। तो जो नर कोयल है एक प्रकार से ये आप कह सकते हैं, तो कोकिल ही कहिए, ज्यादा अच्छा है। कोकिल कोकिला हो जाता है, तो मादा के लिए कोकिला शब्द का प्रयोग, कोकिल शब्द का प्रयोग आपको करना है। तो करेजन की किरचे, अब वसंत ऋतु में कोकिल भी बोलता है, तो जब कोकिल के वचन सुनाई पड़ते हैं, उसकी वाणी सुनाई पड़ती है, तो वो मधुर वाणी जो संयोगावस्था में सुखदाई प्रतीत होती है, मधुर लगती है कोकिल की वाणी, वह भी इस समय कष्टकर प्रतीत होती है और मानो करेजे को टूक टूक कर डालती है। वीर की सौ, मेरे भाई की सौगंध खाती हूँ, बलबीर बिना, बलबीर कौन? कृष्ण के बिना उड़ी जाएँगे प्राण अबीर उड़ावत। जैसे अबीर उड़ाई जाती है वैसे अबीर वसंत के बाद में फाग आई जाता है, होली आती है उसी समय पर। तो मेरे प्राण बलवीर के बिना, वीर की सौगंध है कि ये वसंत इतने कष्ट दे रहा है कि अबीर उड़ाने में अबीर के साथ साथ मेरे प्राण भी उड़ जाएँगे, मेरे प्राण भी शेष नहीं रह सकेंगे। तो देव का काव्य यहाँ पर समाप्त हुआ। अगले वीडियो में हम कवि भूषण के संबंध में चर्चा करेंगे।